मौसम विभाग पटना से प्राप्त आकरो के अनुसार राजधानी के नियूंतम तापमान में 3 डिगडी की कमी आई है बीते 24 घंटे के दोरा सोमवार को पटना वहिस के आसपास के इलाकों में आशंकी रूप से बादल चाय रहे बिहार में ठंट का मौसम अब बिलकुल दहलीज पर आ गया है पूर्वी हवा के प्रभाव में कमीव पच्छुआ का प्रभाव बढ़ने से सुबे के तापमान में गिरावट आ रही है प्रदेश में बीते 72 घंटों के दौरा तापमान में तीन डिगरी की गिरावट दर्च की गई है मौसम विभाग पटना से प्राप्त आकरों के अनुसार राजधानी के नियूंतम तापमान में तीन डिगरी की कमी आई है बीते 24 घंटे के दौरा सोमवार को पटना वैस के आसपास के इलाकों में आशंकी रूप से बादल चाय रहे मंगलवार को भी प्रदेश के अधिकांज हिस्सों में आशंकी रूप से बादल चाय रहने का पूरवानुमान है हाला कि प्रदेश का मौसम सामानने तौर पर 29 अक्टूबर तक शुशक रहेगा इस दौरान सामानने तौर पर बारिश के आसार नहीं है कुछ इलाकों में इस थानिये कारणों से हलकी बूंदा वांदी हो सकती है मौसम विज्यानिकों की माने तौर बारिश का सिस्टम निश्प्रिये होने के कारण सुभा और रात में लोगों को हलकी ठंड का एहसास हो रहा है कुछ ऐसे ही स्थिती कुछ दिनों तक बने रहने के आसार है राजधानी में आशंकी रूप से चाय रहेंगे बादल गिरेगा तापमान 72 घंटों के दोरान राजधानी के पारे में तीन डिग्री के गिरावट 29 अक्टूबर तक प्रदेश का मौसम रहेगा सुशक जून से भारत ने सक्रिये होने वाला मौनसून 25 अक्टूबर यानी सोमवार को देश से पूरी तरह लोट गया है इसकी जानकारी मौसम विभाग के दिल्ली केंद्र से जारी रास्ट के पुरवानुमान में दी गई है इसके बावजूद इसके स्थानिये कारणों से कुछ इलाकों में अब भी बारिश हो रही है संत्र मंत्र के बाशा भारत के जाने माने सर्विसे गुरू खान जी मिलेगा हर समस्या का समधार गैरंटी के साथ मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिष्टे आते थे पर कोई न कोई अर्चन पढ़ जाती थी इसी वज़ा से मेरा पूरा परिवार बहुत परशान था बावा जी की दुआउं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर के बहु बने बट को चाहे जहां काम होका सिर्फ यहां ग्रह कलेश, कर्श मुक्ती, प्रेम विवा, जादु टोना, पती-पत्नी में अन्बन सोतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिर्मों में प्रवेश और कोट का चैरी जैसी समस्याओं का समाधान सभी समस्याओं का समाधान गुरू खान जी अभी कॉल करें 9821707996 चलिए आपको बताते हैं कि सोमवार को प्रमुक शहरों का अधिक्तम तापमान क्या होगा सीता मरी के पुपनी में 34.2 डिग्री पटना में 31 डिग्री गया में 30.8 डिग्री भागलपुर में 30.4 डिग्री मुझफरपुर में 28.8 डिग्री अधिक्तम तापमान डिग्री सेल्सियस में है